अचानक हृदय परिवर्तन कैसे हो गया? एक वक्तव्य आप jyotiraditya scindia का सुना दीजिए जब पहले उन्होंने मोदी जी की प्रशंसा की हो, क्योंकि आज उन्होंने कहा है कि देश सुरक्षित है मोदी जी के हाथों में। पहले कभी प्रशंसा की हो, ऐसा पूछ रहे हैं वो, जवाब दीजिए उनको।
मैं जवाब देता हूं। देखिए, जो परिवर्तन होता है वह कोई रातों रात परिवर्तन नहीं होता है। आप याद करिए, विगत लगभग एक वर्ष से jyotiraditya scindia जी किस प्रकार से डिबेट के भी विषय बने थे। आर्टिकल 370, ट्रिपल तलाक, CAA, इन सारे मसलों पर उन्होंने कंसिस्टेंटली मोदी जी का साथ दिया था। इन सब विषयों पे उन्होंने कहा कि देश बड़ा है और पार्टी छोटी होती है। पार्टी जिस प्रकार से एक, एक स्टैंड ले रही है, कांग्रेस पार्टी जिस प्रकार से एक स्टैंड ले रही है, ठीक उसके विपरीत वो खड़े नजर आए। आप अनुच्छेद 370 पे आप वो डिबेट निकालिए, मैं उस डिबेट में शामिल था जब jyotiraditya scindia जी ने Rahul Gandhi को आड़े हाथ लिया था। CAA पे अभी उनका वक्तव्य आया था, जिन्होंने जिस, जिस वक्तव्य में उन्होंने Rahul Gandhi और कांग्रेस पार्टी को हिदायत दी थी कि आप देश के विरोध, देश के विरोध में मत जाइए, आप पाकिस्तान की जो पाकिस्तान परस्त बातें हैं उसको सपोर्ट मत करिए। तो एक वर्ष से लगातार jyotiraditya scindia कांग्रेस को आईना दिखाने का काम कर रहे थे। कांग्रेस आईना देख नहीं पाई, अपनी सीरत और सूरत देख नहीं पाई।
अंजना जी, अंजना जी,
इसका, इसका जवाब आपको देना चाहिए, इसका जवाब आपको देना चाहिए अभय जी, क्योंकि दीपेंद्र हुड्डा हो,
इसका, इसका जिम्मेदार हम नहीं हैं, इसके जिम्मेदारी इन्हीं की है।
हाँ देखिए,
अदिति सिंह जैसे नेता हो उत्तर प्रदेश में, कई मसलों पर उन्होंने खुलकर सोशल मीडिया पर मौजूदा मोदी सरकार का साथ दिया है।
देखिए, मैं उम्मीद कर रहा था कि आज फिर jyotiraditya scindia जी उल्लेख करते इन बातों का। आज तो उन्होंने कहा जिस प्रकार योजनाओं के परिणाम हमें दिखाई दे रहे हैं, डिलीवरेबल्स की वो बात कर रहे थे। ये इसके तत्काल पहले जब वो भाषण देते हैं तो कहते हैं मोदी सरकार में कोई डिलीवरेबल्स नहीं है, परिणाम नहीं मिल रहे हैं, युवाओं के रोजगार के स्वप्न को छीना जा रहा है, किसानों के को रोंद कर उनके सीने में गोलियां दा। ये फिर क्यों कह रहे थे jyotiraditya scindia जी? दो दिन पहले तक ऐसा अचानक हृदय परिवर्तन किस चीज से हो गया, मैं ये जानना चाहता हूं। देखिए, आप प्रमाण उठाकर देख लीजिए, कलकत्ता से लेकर आप नॉर्थ ईस्ट से लेकर Madhya Pradesh तक सब जगह सब जगह सत्ता की सौदेबाजी भारतीय जनता पार्टी ने की है। ये चाहे कितने भावुक होकर भाषण दे दे Sambit Patra जी, लेकिन करोड़ों रुपया टेबल पर रखकर प्रजातंत्र की खरीद फरोख्त कर रहे हैं।
ठीक है, इस, इस ठीक है, मैं इस पर उनसे जवाब लूंगी, मैं इस पर उनसे जवाब लूंगी एक सेकंड डॉक्टर पात्रा, लेकिन उससे पहले दीपेंद्र हुड्डा आर्टिकल 370 पर खुलकर मोदी सरकार का साथ देते हैं।
आज नहीं तो कल इनको परिणाम भुगतने पड़ेंगे।
अदिति सिंह उत्तर प्रदेश में आपकी जो विधायक हैं वो भी खुलकर साथ देती हैं कई मुद्दों पर। आ, Sachin Pilot कई बार अपने मुख्यमंत्री, डेप्यूटी है वो राजस्थान में, अशोक गहलोत के खिलाफ खुलकर बोलते हैं। अभी हाल में ही दलित उत्पीड़न का मामला सामने आया था जिसमें आज तक से एक्सक्लूसिव बातचीत में उन्होंने कहा कि सरकार को इस पर ध्यान देने की जरूरत है, ये कमी मैं देख रहा हूं, इसको करना है। ये सब क्या मोदी जी करा रहे हैं? ये सब मोदी जी करा रहे हैं या आपको भी कुछ समझने की जरूरत है?
नहीं देखिए अंजना जी,
आईना है, नहीं देखेंगे तो नुकसान और भी बड़ा हो सकता है, कई राज्यों में हो सकता है, कई नाम जो मैं ले रही हूं।
नहीं अंजना जी, देखिए अंजना जी, आर्टिकल 370 पर कांग्रेस पार्टी का विचार पंडित नेहरू जी के समय से साफ है।
आ रही
पंडित नेहरू ने कहा था कि टेम्परेरी प्रोविजन है और ये घिसते घिसते घिस जाएगा, हम क्लोजर इंटीग्रेशन की ओर काम कर रहे हैं, मगर प्रजातंत्र को बंधक बनाकर आजादी कैसी, ये जानना चाहते हैं हम। आप कश्मीर के लोगों को विश्वास में लेकर कांग्रेस पार्टी ने 46 परिवर्तन की और कश्मीर के लोगों का आरोप ही ये था कि आर्टिकल 370 को स्केलेटन रहने दिया है, कांग्रेस पार्टी ने इतने बदलाव कर दिए, लेकिन धीरे धीरे आत्मसात किया।
आप समझ नहीं पा रहे हैं,
आप याद कीजिए, आप सिक्किम को याद
आप आप मेरा सवाल ही नहीं समझ
सवाल क्या था,
कीजिए, अगर वहां भारतीय
पाए अभय जी।
ये क्या जवाब दे रहे
अभय जी
जनता पार्टी पहुंच
हैं?
एक सेकेंड सर, आप मेरा सवाल नहीं समझ पाए सर।
गई होती तो वहां पर भी अलगाव पैदा किया होता।
अभय जी आप मेरा सवाल नहीं समझ पाए सर।
मैं समझ गया आपका सवाल
सुनिए, ये जो गुटबाजी है जिसमें मिलिंद देवरा, संजय निरुपम महाराष्ट्र में, यहां पर राजस्थान में अशोक गहलोत, Sachin Pilot, यहां पर दिग्विजय kamalnath एक तरफ, यहां पर jyotiraditya scindia तीसरी दूसरी तरफ, ये जो अलग अलग राज्यों में खेल चल रहा है ये आपको समझना पड़ेगा, जिसकी वजह से ऐसे बयान आते हैं, जिसकी वजह से ऐसा पलायन अगर अलग अलग राज्यों में होने लगा तो भारी नुकसान होगा।
जी। देखिए, जहां तक बयान और वक्तव्यों का प्रश्न है तो इससे बेहतर आंतरिक प्रजातंत्र किसी राजनीतिक दल में हो सकता है जहां अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता हो।
आ रही हूं डॉक्टर पात्रा।
बताइए, इस अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता को लेकर क्या कांग्रेस पार्टी ने किसी नेता पर कोई कार्रवाई?
अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता,
बिल्कुल नहीं। हम आत्मसात करते हैं इन वक्तव्यों को, लेकिन उसका अर्थ यह नहीं कि सत्ता की सौदेबाजी कर ली जाए, अपने छोटे उद्देश्यों को लेकर प्रजातंत्र को परास्त कर दिया जाए। Madhya Pradesh के नागरिकों ने क्या निर्णय दिया था? आज मंदसौर के एक किसान ने वीडियो डाला है, वो महाराज तक पहुंचना बहुत जरूरी है। उसने वेदना प्रकट की, उसने कहा महाराज आपने वादा किया था मंदसौर आकर हम किसानों से कि जो खून के छींटे किसानों की हत्या के हैं वो मेरे शरीर पर लगे हैं, मैं इस दाग को धोकर रहूंगा, उन लोगों को सलाखों के पीछे पहुंचाऊंगा और उन लोगों पर जो गलत मुकदमे लगाए शिवराज की सरकार ने उसको साफ करूंगा।
ये सब क्या बोल रहे हैं, डिबेट क्या हो रहा है?
ये आज एक वीडियो डाला है, आप कहेंगी तो मैं फिर उस वीडियो को चलाने को तैयार हूं।
ठीक है
तो हम तो यही पूछना चाहते हैं Jyotiraditya scindia जी के
ओहो,
डॉक्टर पात्रा जवाब दीजिए।
से कि एक प्रामाणिक बात बताइए जिससे हम
एक चुनी हुई सरकार,
अब जरा इनको शांत कर दीजिए,
संतुष्ट हो पाए कि आप भारतीय जनता पार्टी के साथ क्यों गए।
आप वीडियो को रेडी करिए, तब तक मैं जवाब देता हूं।
एक चुनी हुई सरकार को अस्थिर करने का
देखिए, पहली बात है अंजना,
रेडी।
सीधा आरोप।
<clears throat> मैं जवाब देता हूं। अंजना जी, पहली बात है, आज मैं रिक्वेस्ट करूंगा आपके दर्शकों से भी कि गूगल करके एक आर्टिकल निकाले। प्रद्युत देव बर्मन है, ये अध्यक्ष रहे हैं त्रिपुरा कांग्रेस के, और उन्होंने आज एक बड़ी बात कही है। उन्होंने कहा दरअसल ये जो jyotiraditya scindia जी ने पार्टी छोड़ी है, पार्टी के अंदर सोनिया गुट, द ओल्ड ब्रिगेड, अंग्रेजी में कहा है, the old brigade and the young brigade are fighting amongst each other, और जो राहुल ब्रिगेड है, इन दोनों के बीच लड़ाई हो रही है। ये तो आपसे भी बात छुपी नहीं होगी अंजना जी, आप पत्रकार हैं, हम किसी से छुपी नहीं है कि किस प्रकार दोनों ब्रिगेड, दोनों आज से पहले हमने बहुत गुट सुने थे, मगर माता जी का गुट हो और बेटे का एक गुट हो और दोनों के गुट के बीच में लड़ाई हो रही हो, Sachin Pilot और अशोक गहलोत, ये क्या मोदी जी इनको लड़ा रहे हैं? आप देखिए Madhya Pradesh में ये लड़ाई तो आपके सामने ही है।